So hi friends, good morning, कैसे हैं आप लोग? चलिए स्टार्ट करते हैं 20th May के टॉप 10 GK MCQs. फ्रेंड्स, आज दिन में कौन का एक वीडियो आने वाला है पीएनसी के ऊपर, application of PNC in algebra. आपने क्वेश्चन सुने होंगे ना, x one plus x two plus x three up till x r equal to n, और इसके निकालने पड़ते हैं हमको non negative integral solutions, positive integral solutions. ये बड़ा ही कंफ्यूजिंग और ट्रिकी पार्ट होता है पीएनसी का और एग्जाम में बहुत आता है। One of the most common areas and slightly difficult and tricky, पर आज दिन में कवर करवाऊंगा मैं आपको, आराम से पूरा क्लियर हो जाएगा आपको। तो दिन का वीडियो जरूर देखिएगा, पूरी theory, derivation, explanation and question practice करेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल आसान उसी को कर दूंगा, उसको देखिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं 20th May के टॉप 10 क्वेश्चंस। पहला सवाल देखिएगा। और फ्रेंड, जैसे कि आप जानते हैं कंटेंट रोज आ रहा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक करके जाया करिए और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन, अ, कल एक बहुत इंपॉर्टेंट रैंकिंग्स या रेटिंग्स रिलीज हुई हैं, वो देख लीजिए एक बार। So how many cities have secured 5 star rating in, ये देखिए, star rating of garbage free cities by ministry of housing and urban affairs. So M O H U A, ministry of housing and urban affairs ने ये, अ, रेटिंग रिलीज करी है, star rating of garbage free cities. उसमें से 5 स्टार रेटिंग जो हाईएस्ट रेटिंग है वो कितनी सिटीज को मिली आपको बताना है। और एक चीज और जान लीजिए फ्रेंड्स, ये जो मिनिस्ट्री है इसके मिनिस्टर कौन है? हरदीप सिंह पुरी। हरदीप सिंह पुरी, ठीक है। आंसर देख लीजिए, 6 शहरों को, 6 cities have been given 5 star ratings in the, किस फील्ड में अच्छा काम किया है? गार्बेज फ्री बनाने में। आंसर देख लीजिए, 6 सिटीज। पहली है अंबिकापुर, ये छत्तीसगढ़ में है, सरगुजा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। राजकोट आप जानते हैं गुजरात में है, सूरत गुजरात में, मैसूरू कर्नाटका में, इंदौर मध्य प्रदेश में और नवी मुंबई तो आप जानते हैं महाराष्ट्र में, ठीक है। ये 6 शहर। उसके अलावा 65 सिटीज को 3 स्टार रेटिंग मिली है और 70 सिटीज को 1 स्टार रेटिंग मिली है, ठीक है। तो वो पूरी रैंकिंग आप देख सकते हैं, बट 5 स्टार के नाम इंपॉर्टेंट होंगे यहाँ पे। ओके, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, आप जानते हैं फ्रेंड्स कि इंडिया को हेल्प मिलने वाली है यूएस से, उस हेल्प का एक डिकोडिंग करी गई है। इंडिया को 200 वेंटिलेटर्स मिलने वाले हैं, ठीक है। They will be donated by USA. इन्हें कौन फंड करेगा आपको बताना है। यूएसए देने वाला है, पर यूएसए में इन्हें फंड कौन करेगा? And the answer is USAID, United States Agency for International Development. ये फॉरेन एड एजेंसी है यूएस की, यूएस सरकार से जुड़ी हुई फॉरेन एड एजेंसी और वर्ल्ड की one of the largest, one of the largest foreign aid agency है, ठीक है। जो दूसरे देशों में डेवलपमेंट, हेल्प, पॉवर्टी हटाने के लिए, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट, इन सब कामों के लिए एड देती है।
तो हमारे यहाँ जो 200 वेंटिलेटर आने वाले हैं मई जून, मई एंड या जून के आसपास आ जाएँगे, उसे भी यूएसएआईडी ही फंड करेगा। और this is related to that tweet जो डोनाल्ड ट्रंप ने किया था कुछ दिन पहले, आपने न्यूज में देखा होगा कि you know उन्होंने इंडिया को अप्रिशिएट किया था कि इंडिया दोस्त है, और उसके बाद में मोदी जी ने भी रिप्लाई किया था। तो जो इंडिया यूएस की फ्रेंडशिप है जो प्रॉस्पर कर रही है, जिसको हमने कुछ दिन पहले उन वैक्सीन में भी देखा था हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन में, उसी के तहत आगे काम चल रहा है कि हम उनकी हेल्प कर रहे हैं, वो हमारी हेल्प कर रहे हैं। तो उसके तहत 200 वेंटिलेटर्स इंडिया में आएँगे। ठीक, चलो ये उसका आर्टिकल आप देख सकते हो the Hindu newspaper से। So India will take delivery of 200 ventilators donated by the US within the next month. तो महीने दो महीने के अंदर चीजें आ जाएँगी यहाँ पे। और इसे कौन पे करेगा? United States Agency for International Development, USAID। इतनी जानकारी यहाँ पे काफी रहेगी, डिटेलिंग बाद में समझाई गई है। ये जो मैं आपको बात कर रहा था मोदी thanks Trump, तो जो ट्विटर में उन्होंने बोला फिर thank किया, वो सब कहानी दी है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। वर्ल्ड हेल्थ असेंबली जो कि मेन डिसीजन बॉडी होती है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, उसकी सेवेंटी थर्ड मीटिंग हो चुकी है। आपको बताना है डब्ल्यू एच ए के नए प्रेसिडेंट का नाम। Very important question, W H A के प्रेसिडेंट का नाम है कीवा बेन, जो बहामास से है। बहामास एक छोटा आर्कीपेलागो या आइलैंड कंट्री है कैरिबियन एरिया में, central Asia, sorry central America जो है ना, ये जो वेस्ट इंडीज वाला एरिया है, कैरिबियन एरिया, उसमें एक छोटा सा आइलैंड है बहामास। वहाँ के कीवा बेन है जिनको नया प्रेसिडेंट बनाया गया है वर्ल्ड हेल्थ असेंबली का। फोटो आप देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इस ये वर्ल्ड हेल्थ असेंबली का सेवेंटी थर्ड वर्जन था और इसमें दो इंपॉर्टेंट बातें ध्यान रखनी पड़ेगी आपको। पहली चीज, इसमें एक प्रपोजल भी पास हुआ है जिसमें इन्वेस्टिगेशन करी जाएगी कोरोना वायरस की, कि ये कहाँ से ओरिजिन हुआ, कैसे मूव हुआ, किस किस तरीके से इतना फैल गया है, उसका अप्रूवल पास हुआ है। और दूसरा, यूएस ने बहुत एंगर प्रेजेंट किया है, गुस्सा हुआ है यूएस, क्योंकि ताइवान को इस सेवेंटी थर्ड असेंबली में नहीं बुलाया गया। तो यूएसए ने बोला कि डब्ल्यू एच ओ और डब्ल्यू एच ए अभी भी चाइना के प्रेशर में काम कर रहे हैं, ताइवान को बुलाना चाहिए था। तो वो टसल अभी भी चल रही है। तो दो बातें ध्यान रखनी पड़ेंगी आपको। ओके, आगे चलते हैं। I N S, India newspaper society, इसके प्रेसिडेंट का नाम बताना है आपको, फिर खबर पे जाऊँगा मैं। आंसर है शैलेश गुप्ता। ये मिड डे जो न्यूज़पेपर है उसमें काम करते हैं, उनकी फोटो आप देख सकते हैं शैलेश गुप्ता जी की, आप खबर देख लीजिए। सो द हिंदू न्यूज़पेपर से, the Indian newspaper society I N S, it is the central organisation for the press in the country. उसी तरह की एक ऑर्गेनाइजेशन होती है एनबीए, इधर देखो आप, नेशनल ब्रॉडकास्टर एसोसिएशन। अब आईएनएस ने क्या बोला है वो देख लो कि Uh, it has told Supreme Court that government should pay up the hundred of crores of rupees it owes in advertisement money to newspapers. ठीक, तो उन्होंने बोला है कि बहुत सारा पैसा अभी सरकार का बकाया है जो काफी न्यूज़पेपर्स को भी पे करना बाकी है एज एडवर्टाइजमेंट मनी, वो सरकार को जल्दी पे करना चाहिए, ऐसा आईएनएस ने बोला है। ठीक है, and as per the industry estimates, Directorate of Advertising and Visual Public, Public Publicity, ठीक है, सो डीएवीपी क्या होता है? Directorate of Advertising and Visual Publicity. कितना पैसा ओ है, कितना पैसा बकाया, उसका एस्टिमेट देख लीजिए, between 1500 and 1800 crore rupees to various media companies, और उसमें से एक बहुत बड़ा चंक, मतलब 800 से 900 करोड़ रुपए तो प्रिंट इंडस्ट्री अकेले का है। ये जल्दी वापस करना चाहिए, पैसा पे करना चाहिए। और उसके अलावा एक चीज और, उन्होंने सरकार को ब्लेम भी किया है हिपोक्रेसी के लिए और डिस्क्रिमिनेशन एडवाइजरी के लिए। मतलब कि एक एडवाइजरी दी गई है प्राइवेट एस्टेब्लिशमेंट को, जो मैंने आपको कल बताया था कि उन्हें फुल सैलरी देनी पड़ेगी अपने एम्प्लॉयज को कोविड नाइनटीन की वजह से, बट सरकार खुद जो कि एक मॉडल एम्प्लॉयर है वो खुद सैलरीज कट कर रहा है। तो इसी के ऊपर उन्होंने बोला है कि सरकार प्राइवेट सेक्टर को बोल रहा है कि सैलरी पूरी दो, पर सरकार ने खुद ने कट करा है, तो ये डिस्क्रिमिनेटरी चीज सही नहीं है। ये दो बातों पे खबर यहाँ पे आई है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। एक इंटरनेशनल खबर जिसमें टेक्नोलॉजी का पार्ट भी है। US has denied the access of semiconductor designs developed using US software and technology to which company? तो यूएस टेक्नोलॉजी और सॉफ्टवेयर से डिजाइन का सेमीकंडक्टर जो है वो किस कंपनी को नहीं दिए जा सकेंगे अब? The answer is Huawei. ये एक बहुत बड़ी चाइनीज कंपनी है, टेक्नोलॉजी कंपनी है, मोबाइल्स वगैरह काफी चीजें बनाती है, mobiles is one of the main things, बाकी और भी चीजें हैं। अब ये कंपनी चाइनीज कंपनी है और यूएस ने इस कंपनी पर पहले भी काफी सैंक्शन लगाए हुए हैं, और यूएस क्या बोलता है, सिक्योरिटी रीजन से सैंक्शन लगाता है, पर यूएस ये बोलता है कि हुआवे पे बहुत सारे सैंक्शन लगा चुके हैं, फिर भी बाईपास करके ये कई कंपनीज या सप्लायर से सेमीकंडक्टर खरीद लेता है जो कि बनाए यूएस टेक्नोलॉजी से ही जाते हैं, इसलिए ये एडिशनल यहाँ पे लगाया गया है। ठीक है, सैंक्शन कि भाई यूएस सॉफ्टवेयर और टेक्नोलॉजी से जो भी सेमीकंडक्टर बनाए जाएँगे वो हुआवे को सप्लाई नहीं करे जा सकेंगे। ठीक है, आप में से कई लोग हुआवे का मोबाइल यूज करते होंगे, कई कंट्रीज में तो बहुत चलता है, इंडिया में शायद उतना नहीं होगा, मुझे नहीं पता, बट एक बहुत बड़ी कंपनी है और एक बहुत वॉर चलती है यूएस और चाइना के बीच में, जो मेजर वॉर चलती है ना, कोल्ड वॉर टाइप की, खासकर टेक्नोलॉजी वॉर, ट्रेड वॉर, उसमें हुआवे कंपनी का भी रोल रहता है कि बार-बार यूएस हुआवे को अपोज करता रहता है। आर्टिकल ये देख लो आप। ठीक है, सो हुआवे ने क्लियरली बोला है कि इस मूव के बाद, कौन सा मूव ये देख लो आप, it is tightening the sanctions on Huawei.
कौन टाइटन कर रहा है? यूएस, ठीक। To include denying it the access to semiconductor designs developed using US softwares and technology, ठीक है। हुआवे ने इसको प्रोटेस्ट किया है। The decision was arbitrary and pernicious and threatened to undermine the entire technology industry worldwide. तो हुआवे ने इसको अपोज किया है। और रीजन क्या दिए गए हैं, यहाँ पे मैं देख रहा था, अम, शायद आगे लिखा होगा ये, ये मतलब उन्होंने कोट, ये तो देख लो आप, चाइनीज कंपनी है एंड, uh, शायद किसी और आर्टिकल में पढ़ा होगा, बट मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि सिक्योरिटी रीजन कोट करता है, हम्म, यहाँ पे नहीं, किसी और आर्टिकल में पढ़ा होगा। मेन रीजन समझ लो, सिक्योरिटी, ठीक है। This is the main reason given by the USA. हाँ ये रहा ना, security risk. This is the reason given by Washington, मतलब यूएस, ठीक है। अब ये ट्रेड वॉर कैसे जाती है, चाइना प्रोटेस्ट करेगा, किस तरह से कहानी जाएगी इस डिसीजन पे, क्या कुछ वो और बदले में कुछ और करेंगे, तो ये ट्रेड वॉर देखते हैं, उसमें इंपॉर्टेंट लैंडमार्क ये माना जा सकता है। चलो आगे चलते हैं। चलिए, आप जानते हैं फ्रेंड्स, हांगकांग में बहुत प्रोटेस्ट चल रहे हैं, कोविड नाइनटीन की वजह से थोड़े कम हुए बट अभी भी चल रहे हैं। चक्कर ये कि हांगकांग को थोड़ी ऑटोनॉमी है, बट फिर भी चाइना हांगकांग को अपना पार्ट मानता है, वन चाइना बोलता है वो। जो हिसाब ताइवान में चल रहा है वैसे ही चक्कर चल रहा है अपना हांगकांग में, पर हांगकांग पूरी इंडिपेंडेंस चाहता है, इसलिए हमें प्रोटेस्ट चल रहे हैं, ठीक। तो वहाँ पे दो तरह के ग्रुप बन गए, एक प्रो डेमोक्रेसी वाले जो आजादी चाहते हैं और एक प्रो एस्टेब्लिशमेंट वाले या प्रो बीजिंग वाले जो इनको अपोज करते हैं और वो चाइना का खुश हैं, ठीक। इन दोनों ग्रुप में टसल हुई, वो देख लीजिए। So Hong Kong legislature plunged into serious conflict and scuffle due to debate on which bill. पहले भी ऐसी स्कफल हो चुकी है, अभी दोबारा हुई है, किस बिल के ऊपर? The answer is Chinese anthem bill. इस बिल को पास अगर हो गया हांगकांग के लेजिस्लेचर में, तो हांगकांग में चाइना की एंथम का अब्यूज करना क्रिमिनल एक्ट हो जाएगा। ये देख लो आर्टिकल the Hindu के इंटरनेशनल सेक्शन से। सो ये देखो, debate on the bill, this bill, bill का नाम देखा आपने यहाँ पे, यहाँ पे लिखा होगा ये China anthem bill. This bill would criminalise abuse of Chinese national anthem. तो हांगकांग वाले समझ रहे हैं कि चाइना की चीजों को, उनके एंथम और उनकी बाकी चीजों को और इंपोज करा जा रहा है हांगकांग के ऊपर, इससे प्रोटेस्ट हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप, Hong Kong legislature plunged into chaotic scuffles for a second time this month as pro-Beijing lawmakers on Monday took control of a key committee, paving the way for a debate on this bill. और जो प्रो डेमोक्रेसी लेजिस्लेचर्स हैं उन्होंने चार्ज कर दिया, मतलब कि बेसिकली प्रो डेमोक्रेसी और प्रो एस्टेब्लिशमेंट या प्रो बीजिंग, इन दोनों ग्रुप के बीच में फिर से लड़ाई हुई और सिक्योरिटी गार्ड्स को भी बीच में आना पड़ा।
तो चीजें और बुरी होती जा रही हैं, ठीक है, और क्या रूप लेगी पता नहीं। आम जनता भी प्रोटेस्ट कर रही है, उसको दबाने के लिए चाइना को काफी फोर्स का इस्तेमाल करना, लेजिस्लेचर के अंदर भी ये सब हो रहा है। अब क्या रूप होगा पता नहीं, but these are really courageous steps by the Hong Kong people. It is not so easy to protest big power like China. Let us hope चीजें ठीक हो यहाँ पे। आगे चलते हैं। माउंट हैरियट नेशनल पार्क कहाँ लोकेटेड है? आंसर है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। एक आर्टिकल आया था जिसमें पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको। बेसिकली एक पाम की वेराइटी है, ठीक, आ, जो अंडमान में उगती है, वहां की इंडिजिनस है, उसे एक सेकेंड होम मिला है। कहां मिला है ये इंस्टीट्यूट देख लो आप, इसका नाम पहले भी पढ़ा होगा आपने, J N T B G R I, Jawaharlal Nehru tropical botanical garden and research institute, ठीक। अब ये इंस्टीट्यूट तिरुवनंतपुरम में है। अब ये देख लो आप, पिनांगा एंडेमेनेंसिस, ये एक तरह का पाम ट्री होता है। अब यहां पे इसकी ओरिजिनल जगह यहां देख सकते हो आप, कहां पे? Mount Harriet national park Andaman में, और राइट साइड में इसे केरला के तिरुवनंतपुरम में इस इंस्टीट्यूट में भी ग्रो करा गया है ताकि एक सेकेंड होम डेवलप हो सके। तो छोटा सा वर्जन इस पेड़ का देख सकते हैं आप। तो कोशिश करी जा रही है कि इसको यहां पे भी ग्रो करा जा सके, पर मैंने इस इंस्टीट्यूट का नाम इतना सुन लिया कि मेरा आप में से कोई गया इस इंस्टीट्यूट में तो बताइएगा। It seems to be a very great place of learning about all the vegetation and all those things. होगी बात क्लियर? तो यहां पे एक तो ये पाम की वैरायटी की इंपॉर्टेंट खबर हो गई और लोकेशन इंपॉर्टेंट है कि Mount Harriet national park geographical mapping के लिए इंपॉर्टेंट होगा। मैप में देख लो आप, ये पूरा अंडमान सी का एरिया है, ये अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स है, और यहां पे आप देख सकते हैं Mount Harriet national park, temporary close I think Covid nineteen से बंद पड़ा है अभी, ठीक। चलो फ्रेंड्स, कल एक बहुत बड़ा अचीवमेंट हुआ हमारे इंडियन रेलवेज का, एक बहुत ही पावरफुल इंजन, इलेक्ट्रिक इंजन या इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का काम शुरू हो गया। फोटो पहले देखा होगा, पर कल इसे ऑपरेशन में शुरू कर दिया है। नाम है वैग ट्वेल्व। वैग ट्वेल्व ये पहला 12000 हॉर्स पावर का मेड इन इंडिया लोकोमोटिव है, इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव है, इसके ऑपरेशन में ला दिया गया है। आपको ये बताना है कि इसको मैन्युफैक्चर कहां करा गया है, इंडिया में ही करा गया है, पर कहां? आंसर है Madhepura electric loco factory Bihar में। ये one of the largest green field locomotive factory India की, ठीक है, लगभग 250 एकड़ में फैली हुई और बहुत हाई कैपेसिटी है, लगभग 120 लोकोमोटिव के आसपास कैपेसिटी प्रोडक्शन की यहां पे है। पर सवाल यह है कि ये शुरू कर दिया गया है और इंपॉर्टेंट खबर है ये, ठीक है। अ, फोटो देख लो आप, ये रहा बेहतरीन देखने में और बेहतरीन पावरफुल, ठीक है। वैग ट्वेल्व बारह हजार हॉर्स पावर का। एक चीज और ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, कल दो बजे इसको शुरू करें कहां से? पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन जो है वहां से, जिसको पहले मुगल सराय के नाम से जानते थे, वहां से शुरू करा गया है। और इसके पीछे पता है कितनी वैगन लगाई गई हैं? 118 वैगन्स।
118 वैगन्स लगा के इसको कल दोपहर दो बजे के आठ, दो बज के आठ मिनट के आसपास ऑपरेशन में लाया गया है, शुरू करा गया है पंडित दीन दयाल उपाध्याय जंक्शन से। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलो फ्रेंड्स, दो सवाल और। आंध्र प्रदेश के पहले चीफ मिनिस्टर कौन थे? And the answer is Neelam Sanjiva Reddy, N Sanjiva Reddy. कल इनकी बर्थ एनिवर्सरी थी। अब इनके बारे में इंपॉर्टेंट बातें जान लीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये इंडिया के सिक्स्थ प्रेसिडेंट थे। सिक्स्थ प्रेसिडेंट 1977 से 82, और उस वक्त ये तब के यंगेस्ट प्रेसिडेंट थे। ठीक है, उसके अलावा ये चीफ मिनिस्टर पहले रह चुके हैं आंध्र प्रदेश के, जो फर्स्ट नवंबर 1956 में बने थे और 1960 तक रहे थे। तो ये ड्यूरेशन उनके चीफ मिनिस्टर रहने का है आंध्र प्रदेश का, और ये इनकी प्रेसिडेंसी का ड्यूरेशन है। ठीक है बात। एक चीज और देख लीजिए, ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के मेंबर रहे थे, फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट किया था, उसके साथ साथ दो बार ये लोकसभा स्पीकर रह चुके हैं, लोकसभा स्पीकर और यूनियन मिनिस्टर भी रह चुके हैं। तो बहुत ही बड़ी पॉलिटिकल हिस्ट्री है इनकी, and he was one of the greatest political leaders of India. कल 19th May को इनकी बर्थ एनिवर्सरी थी। ठीक है, सिक्स्थ प्रेसिडेंट ध्यान रखिएगा। ये आप इनकी फोटो देख सकते हैं, नीलम संजीव रेड्डी की। Last question for the day, official PIB में जारी करा गया है डेथ रेट या मॉर्टेलिटी रेट पर लाख पॉपुलेशन का, तो कंपैरिजन करने के लिए आप उसको यूज कर सकते हैं। तो हमें यह बताना है इस वक्त करेंटली चेंज हो सकते हैं, फिलहाल की बात हो रही है, what is the current mortality rate per lakh population of India due to COVID nineteen, and the answer is 0.2। World की, पूरी दुनिया का जो मॉर्टेलिटी रेट है पर लाख, एक लाख की पॉपुलेशन में दुनिया का 4.1 है वर्ल्ड का, और इंडिया का 0.2 है, तो काफी कम है। ये बात है। दूसरी बात, for example 26 point something United States का, यूएस का, यूनाइटेड किंगडम का 52 के आसपास है, 52 के आसपास ही इटली का भी है। ठीक है, इस तरह से पूरा डेटा दिया हुआ है, पीआईबी में चेक कर सकते हैं। तो पूरी दुनिया का 4.1 है, इंडिया का 0.2 है पर लाख पॉपुलेशन में मॉर्टेलिटी रेट, मतलब डेथ रेट। ठीक है, यूएस का 26 पॉइंट समथिंग है, यूके का, यूनाइटेड किंगडम का 52 के आसपास है, बाकी कंट्रीज का भी दिया हुआ है, तो उस मामले में चीजें बेहतर है यहाँ पे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थे आज के टॉप 10 क्वेश्चंस। दिन का वीडियो कौन का जरूर देखिएगा, और शाम को भी एक इंपॉर्टेंट इवनिंग डोज, एक एडिशनल डोज आएगा आपका, मतलब कई खबरें जिसमें और एलेबोरेशन हो सकता है, वो मैं एक इवनिंग डोज की तरह जीके का लाऊँगा, वो शाम को रिलीज करूँगा मैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो देखते रहिए। ठीक, thank you, have a nice day.